जौन और बिपाशा के बीच अनवन की खबरे भले ही फैलती रही हो मगर वो दोनों एक दूसरे का साथ निभाना नहीं बूरते आखिर लब वर्ट्स को जुदा करना कोई आसान काम नहीं लैक में फैशन वी का बहाना ही सही लेकिन दोनों के अटूट रिष्टे का सबूत एक बाद फिर मिल गया खासतोर पर करीना और शाहित के टूटे हुए रिष्टे को देखने के बाद इतना तो मानना पड़ेगा कि कई मुश्किलों के बावजूद भी बॉलीवड के कुछ रिष्टे हैं जो अभी भी हैं सही सलामत जौन इब्रहिम को अगर साधारन शब्दों में डिस्क्राइब किया जाए तो वो है कैशुल शिर्ट, जीन्स और चपल पहने वाले इंसान लेकिन आज कल अगर उन्हें अब्जर्व किया जाए तो वो नजर आ रहे हैं सूट और बूट में अपनी फिल्म नो स्मोकिंग में भी और ओफ कैमरा भी और इस पार जब वो चले नरेंदर कुमार एहमद के लाक में फैशन वीग शो पर तब ही नच धचकर पिछली बार नरेंदर कुमार एहमद खुद ही अपने शो के शो स्टॉपर बने थे लेकिन इस बार उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया इसकी वजा आपके सामने है खुद जौन इब्राहिम नरेंदर के ही विमन्स वेर कलेक्शन पर जौन आये थे विपाशा को सपोर्ट करने और इस पर विपाशा आई जौन को सपोर्ट करने ऐसा लगता है कि इनका जादू एक दूसरे के बिना अधूरा है लेकिन जौन इस बात पर जादा जोर ना देकर मानते हैं कि वो जो भी करें दोनों होते हैं एक साथ जौन ने अब हिंदी फिल्म इंडास्ट्री में अपना एक अलग मकाम बना लिया है और अक्सर देखा गया है कि स्टार्डम की वज़े से दोस्तों और करीबी लोगों की तरफ अप्रोच सोड़ा चेंज हो जाता है लेकिन जौन ने सब के साथ मेंटेन किया है एक बैलेंस अब इससे जादा हम क्या कहें कि जौन बिल्कुल नहीं बदले है आप खुद ही देख लीजिए नरेद कुमार के शो पर वो सिर्फ शोस्टॉपर की तरह नहीं चले बलकि मॉडल्स की तरह भाग भाग कर चेंजिस भी करते रहे बिना ये सोचे कि वो सलमान खान के कई कानों पर चले रोमा शिर्वास्तव, जूम, मुंबाइ